Hello everyone, welcome to Advaya Institute. और आज हम लोग जो पॉलिटी, पिछले क्लास में पॉलिटी का हम लोग पढ़ रहे थे हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, तो आज उसी से आगे हम लोग पढ़ेंगे कि क्या-क्या पढ़े थे हम लोग उसी के आगे। चलिए, तो मैंने आप लोगों को हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में बताया था कि पॉलिटी कहाँ से स्टार्ट हुआ, किस तरह से इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन स्टार्ट हुआ। उसमें हम लोगों ने सबसे पहले पढ़ा था कंपनी रूल के बारे में, और उसमें हम लोगों ने पिछले क्लास में डिस्कस किया था रेगुलेटिंग एक्ट के बारे में, और जो कब स्टार्ट हुआ था 1773 में। तो चलिए, रेगुलेटिंग एक्ट के जो पॉइंट सब हम लोग देखे थे उसके आगे हम लोग आज पढ़ेंगे पिट्स इंडिया एक्ट के बारे में। तो पिट्स इंडिया एक्ट 1784, ध्यान दीजिएगा, रेगुलेटिंग एक्ट 1773 था और ये क्या है 1784 में। तो देखिए, जो चीज़ कमी था रेगुलेटिंग एक्ट में उसको रेक्टिफाई किया और उसके डिफेक्ट को क्या किया, rectified the defect of the regulating act of 1773। चीज़ें को ध्यान से समझिएगा। British parliament pass the assembly act of 1781 और ऑल्सो नोन एज, देखिए एक एक्ट पास किया था जिसको हम लोग एक्ट ऑफ सेटलमेंट बोलते हैं, उसके बाद 1781 में पहले, और उसके बाद हम लोग उस, उस एक्ट में सुधार किया गया और बनाया गया पिट्स इंडिया एक्ट, जो कि 1784 में हुआ। विलियम्स पिट्स ब्रिटिश के प्राइम मिनिस्टर थे और उन्होंने ही इस एक्ट के बारे में बहुत कुछ उन्हीं के नाम पे लिया गया है, ए पिट्स इंडिया एक्ट। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, क्या-क्या फीचर्स हैं। तो सबसे पहला फीचर्स क्या है, इन्होंने डिस्टिंक्ट कर दिया चीज़ों को, क्या, किस चीज़ को, commercial and political function of the company, commercial और पॉलिटिकल फंक्शन को अलग-अलग कर दिया। ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा, court of directors to manage the commercial affairs. देखिए, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर को बनाया गया कि क्या करने के लिए, मैनेज करने के लिए कमर्शियल अफेयर्स को, और एक नई बॉडी, एक नया बॉडी बनाया गया जो क्या था, board of control to manage political affairs. देखिए, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर जो पहले पढ़े थे वो कमर्शियल अफेयर्स को डिस्कस करेगा और मैनेज करेगा, और नई बॉडी जो बनी है बोर्ड ऑफ कंट्रोल वो मैनेज करेगा पॉलिटिकल अफेयर्स को। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस चीज़ से क्या हो गया, देखिए आप ध्यान दे, दो तरह के चीज़ें हो गई, तो ये कहने का मतलब एक सिस्टम ऑफ डबल गवर्नमेंट की चीज़ें देख गई। तो चलिए, बोर्ड ऑफ कंट्रोल जो था, जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल है, ठीक है ना, ये सुपरवाइज किया all operation of the civil and military government and revenue, civil और मिलिट्री गवर्नमेंट रेवेन्यू को देखने लगा। तो ध्यान से समझिएगा, बोर्ड ऑफ कंट्रोल एक क्या था, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स। चलिए, companies territories first time called the British possession, देखिए पोजेशंस इन इंडिया। देखिए कंपनी टेरिटरीज में इसी एक्ट में सबसे पहले फर्स्ट टाइम कहा गया कि इंडिया जो है वो क्या है, संपत्ति है किसकी, ब्रिटिश की, और उसको कौन रेगुलेट करता है, कंपनी। ठीक है ना, तो कंपनी उसको रेगुलेट करता है। ठीक, ध्यान रखिएगा, यानी इंडिया जो है एक लायबिलिटीज़ है, संपत्ति है और किसके, ब्रिटिश कंपनी को और उसको रेगुलेट करने वाला कंपनी है ईस्ट इंडिया कंपनी। चलिए, British government supreme control over company affairs and its administration. तो ये जो पिट्स इंडिया से एक चीज़ आपको पता चला कि सुप्रीम जो कंट्रोल है वो कंपनी का, वो किसके हाथ में, ब्रिटिश गवर्नमेंट के हाथ में। चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। तो ये पिट्स इंडिया एक्ट का चीज़ था। अब आगे बढ़ते हैं। पिट्स इंडिया के बाद चीज़ें चेंज हुई और आने लगा, सबसे पहले आया चार्टर एक्ट। तो देखिएगा चार्टर एक्ट जो था ये, अब हम लोग चार्टर एक्ट में देखिए, चार्टर एक्ट बहुत सारा चार्टर एक्ट आया है और पहले ट्वेंटी ट्वेंटी ईयर्स पे आता था। हिस्ट्री में अब हम डिटेल जब हम हिस्ट्री का क्लासेस लेंगे तो वहाँ पे आपको बताएंगे चार्टर एक्ट कब कैसे कैसे आया। तो अभी तो पहले से समझेंगे हम लोग चार्टर एक्ट 83 33 का, 1833 का। ये जो एक्ट था ये फाइनल स्टेप था towards centralisation in British India. ठीक है, कैसे था उसके देखिए। तो पहले मैंने आपको बताया था कि गवर्नर ऑफ बंगाल जो होता था, ध्यान से सुनिएगा, गवर्नर ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल बनाया गया था। ठीक है, और यहाँ क्या किया गया, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कर दिया गया। आपसे मेरा, मेरा आपको एक क्वेश्चन है जो आपको कमेंट बॉक्स में करना है कि गवर्नर जनरल, ठीक है ना, governor general, first governor general कौन था। पिछले क्लास में भी मैंने आपको बताया था, उसको आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि फर्स्ट गवर्नर जनरल कौन था, फर्स्ट गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल को चेंज करके क्या नाम दे दिया, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया। यानी अब बंगाल का ही नहीं रहा, वो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया हो गया और सारे power civil and military power उसके पास हो गया। और यही ध्यान रखिएगा, लॉर्ड विलियम बेंटिक जो था first governor general of India था। मैंने आपसे क्या पूछा है, first governor general of Bengal कौन था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए जो भी पावर थे गवर्नर के, किसके, बॉम्बे और मद्रास, पहले जो पावर थे लेजिस्लेटिव पावर, उसको भी छीन लिया गया, डिप्राइव कर लिया गया। चीज़ें आप ध्यान रखिएगा, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया क्यों, क्योंकि अब सारा का सारा पावर किसके पास चला गया, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के पास। और वो कौन बना था, जो गव-, जो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल था, उसी का नाम चेंज कर। तो governor general of India was executive legislative power of the entire British India. और पूरे के पूरे ब्रिटिश इंडिया जो था उसका सारा पावर किसके हाथ में था, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया के हाथ में। चलिए आगे बढ़ते हैं। Regulation, regulation while laws made under the act were called act. देखिए पहले जो रेगुलेटिंग होता था उसको अब क्या कर दिया गया, उसको लॉ बनाया गया और लॉ किसके काम करने के लिए, अब वो लॉ से एक्ट बन गया। चीज़ों को ध्यान रखिएगा। अब देखिए तो इससे एंड क्या हो गया, East India Company as a commercial body अब क्या हो गया, प्योरली अब कमर्शियल बॉडी से प्योरली एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी की तरफ बढ़ने लगा। ध्यान से देखिएगा चीज़ों को। ओपन कॉम्पिट, अब देखिए उसके बाद क्या हो गया, open competition for selection of civil servant. जो सिविल सर्वेंट की परीक्षा होती है, सिविल सर्विसेज की जो परीक्षा होती है, वो ओपन कंपटीशन होने लगा। और इंडियन को, ये ध्यान रखिएगा, Indian should not be debate, यानी इंडिया, इंडियन लोगों को इसमें अलाउ नहीं किया गया। किस एक्ट में पूछा जाता है, चार्टर एक्ट 1833 के अनुसार। अब ये किसके द्वारा प्रोविजन था कि भाई ये कोर्ट ऑफ डायरेक्टर, मैंने जस्ट आपको पहले बताया था, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के अनुसार उन्होंने बोला कि भाई नहीं, इंडियन को नहीं अलाउ किया जाए, क्योंकि बाद में यही हमारे लिए वो हो जाएँगे, मतलब नाकों में दम कर देंगे, सिंपल मायने में मैं बताऊं तो, ठीक है ना, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। अब हमारा क्या है, चार्टर एक्ट 1853। देखिए 1833 पढ़ा और चार्टर एक्ट 1853, देखिए 2020 साल पे होता है। और देखिए बहुत सारे चार्टर एक्ट थे, ठीक है ना। शुरुआत हुआ था 1793 से और ख़त्म क्या हुआ था 1853 पे चार्टर एक्ट। बट हम लोगों को, मैंने आपको बताया कौन सा 1833 बताया, फिर आपको बता रहा हूँ 1853। सारे चार्टर एक्ट को हम लोग डील नहीं कर रहे हैं। वाई? Because हम लोग वही पढ़ेंगे चार्टर एक्ट जो कि हमारे, अ, अ, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के लिए वो इम्पोर्टेंट हो, यानी हमारा जो संविधान बना उसके लिए जो इम्पोर्टेंट है, क्योंकि हम लोग अभी Polity पढ़ रहे हैं, हिस्ट्री में हम लोगों को सारे चार्टर एक्ट के बारे में पढ़ना है। तो चलिए, ये जो चार्टर एक्ट था 1853, ये सिग्निफिकेंट था कॉन्स्टिट्यूशनल लैंडमार्क के लिए। कैसे था, इसके फीचर्स देखेंगे। ये ध्यान रखिएगा 1793 से लेकर 1853 तक बहुत सारे 20-20 सालों तक होता था। जैसे 1793 में हुआ, फिर कब होगा, 1813 में होगा, फिर 1813 के बाद 1833 में देखें, और 1833 के बाद हम लोगों ने क्या देखा 1853 में, ऐसे होगा। अब चलिए 1853 का हम लोग देख रहे हैं। फीचर्स क्या था, separated first time legislative and executive function of the governor general council. अब देखिए पहले 1853 में हम लोग देखे थे कि आपको चेंज कर दिया गया। क्या चेंज किया गया था, आपने देखा था कि कमर्शियल पावर और ये जो हमारा पावर था, पॉलिटिकल पावर अलग-अलग किया गया था। लेकिन यहाँ पे क्या कर दिया गया, पॉलिटिकल में भी दो तरह में चेंज कर दिया गया, legislative and executive function of the governor general council. चीज़ें समझना आपको एक एक चीज़ को। देखिए पिट्स इंडिया में क्या किया गया था, आ, आ, चेंज किया गया था, क्या कमर्शियल एंड पॉलिटिकल फंक्शन को अलग-अलग कर दिया गया था। यहाँ पे क्या हो गया गया, पॉलिटिकल में ही दो तरह के, लेजिस्लेटिव एंड एग्जीक्यूटिव। क्या होता है लेजिस्लेटिव? आप जानते हो जो लॉ को बनाता है, और एग्जीक्यूटिव जो उसको इम्प्लीमेंट करता है हमारे सोसाइटी के ऊपर। तो चलिए, this legislative wing, this legislative wing of the council function as a mini parliament. और इसी देखिए दोनों चीज़ें बन गई तो वो ये मिनी पार्लियामेंट की तरह काम करने लगा। अब देखिए adopting the same procedure as British parliament, और इसी को हम लोग ब्रिटिश पार्लियामेंट से ही अडॉप्ट किया गया है आज का पार्लियामेंट हमारा। चलिए introduce open competition system of a selection of civil servant. अब क्या कर दिया गया, ओपन कंपटीशन हो गया सिस्टम का, और ये इंडियन के लिए भी ओपन किया गया। जो पिछले वाले में हम लोगों ने देखा था इंडियन के लिए ओपन नहीं था, ठीक है ना, सिविल सर्वेंट का, सिविल सर्विसेज का एग्जाम के लिए इंडियन को रोका गया था, लेकिन इसमें चार्टर एक्ट 1853 में इंडियन को भी ओपन कर दिया गया कि वो भी एग्जाम दे सकते हैं। और इंडियन के लिए एक कमेटी बनाई गई, मैकाले कमेटी, जो कि कमेटी इंडियन सिविल सर्विसेज को ऊपर देखती थी कि किसको अपॉइंट करना है, वाज अपॉइंटेड, और वो कब अपॉइंट हुआ था 1854 में। अब देखिए उनमें local representation in India central में भी, लेजिस्लेटिव काउंसिल में भी होने लगा। तो इससे समझ में आ रहा है कि हमारा पार्लियामेंट की तरफ ये चीज़ों की ओर ये काफ़ी चीज़ें हुआ। और ये देखिए इसी कारण से एक्सटेंडेड द कंपनी रूल. अब देखिए जो काम हुआ ये सब चीज़ें इसमें धीरे धीरे देखने पर पहले जो चार्टर एक्ट 2020 साल में होता था इसमें कुछ भी ऐसा डिसाइड ही नहीं किया गया, not specify any particular period. पहले देख रहे थे ना आप लोग 20-20 सालों पे चार्टर एक्ट बनता था, बट अब कोई पार्टिकुलर पीरियड डिसाइड ही नहीं किया गया जैसे प्रीवियस चार्टर्स था। तो इससे ये क्लियर इंडिकेशन मिलता है कि हमारा जो कंपनी रूल को क्या कर दिया जा रहा है, धीरे धीरे टर्मिनेट करते गए और उसके बाद सीधा सीधा ब्रिटिश के अंदर में हमारा जो इंडिया था चलते चल, चल, आ, चला जाएगा। और आप देखते ही होंगे कि 1857 के बाद हमारा क्राउन रूल आ गया था, हमारे ब्रिटिश क्राउन रूल आ गया, तो, तो ये पहले से ही सोची समझी साजिश थी। पहले हमारा ईस्ट इंडिया कंपनी के अंदर थे हम लोग, और अब क्या हो जाएंगे इसके बाद आपको पता ही है, देख लीजिए 1853 में ही पहले ही से तैयार कर दिया गया था कि भाई अब तो ऐसा कुछ रखा नहीं गया और इस, ईस्ट इंडिया कंपनी का कोई भी वो उनका टर्मिनेट कर दिया गया और सीधा सीधा किसके धीरे धीरे एक एक स्टेप से वो किधर की तरफ चले गए, ब्रिटिश गवर्नमेंट की तरफ हमारा इंडिया उनके अधीन होते चला गया। तो ये चीज़ें आपको समझ में आना चाहिए। और आज के लिए इतना ही। जो मैंने आपको क्वेश्चन दिया है कि पहला गवर्नर जनरल ऑफ बंग, आ, क्या गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन है, उसको आपको कमेंट करना है, आंसर देना है। Thank you, thank you very much.